ग्वालियर के मुरार में सोमवार दोपहर एक घर में तीन लोगों के शव मिलने से सनसनी फैल गई। यहाँ कमरे में एक पुरुष, महिला और उनके तेरह साल की बच्ची के शव मिले हैं। पड़ोस में रहने वाली महिला जब उनके घर पहुँची तो घटना का खुलासा हुआ। तीनों के चेहरे काले पड़ने के साथ ही बॉडी सड़ने लगी है। सूचना मिलते ही एसपी ग्वालियर अमित सांगी मौके पर पहुँच गए। जाँच के लिए फॉरेंसिक टीम को बुलाया गया है। दो लोगों की गला दबाकर और महिला की चाकू मारकर हत्या की गई है। हत्या की वजह प्रॉपर्टी विवाद मानी जा रही है। उपनगर मुरार के अल्पना टॉकीज तिकोनिया निवासी साठ वर्षीय जगदीश पाल, उनकी पत्नी पचपन वर्षीय सरोज पाल और तेरह वर्षीय कीर्ति पाल के शव उनके ही घर में पड़े मिले। उनकी बेरहमी से हत्या की गई है। घटना का पता ऐसे चला कि पास ही रहने वाली मालती पाल के घर करती उनके बच्चों को खिलाने आती थी, लेकिन शनिवार से वह नहीं आई थी। सोमवार को मालती कृति को देखने के लिए उनके घर पहुँची तो दरवाजे खुले हुए थे, अंदर झाँक कर देखा तो बेड पर सरोज का शव पड़ा था, जबकि नीचे कृति और जगदीश पाल का शव पड़ा था। चेहरे काले पड़ गए थे। तत्काल पुलिस को सूचना दी गई। घटना की जानकारी मिलते ही एसपी अमित सांगी खुद मौके पर पहुँच गए। इसके बाद forensic expert scientist Akhilesh Bhargava को मौके पर बुलाया गया। फिंगरप्रिंट डॉग स्क्वाड को भी बुलाया गया। फॉरेंसिक टीम ने घटनास्थल का बारीकी से निरीक्षण किया। स्पॉट से लगभग डेढ़ से दो दिन पुराना बताया जा रहा है। जमीन पर पड़े बेटी और पिता की हत्या प्रारंभिक पड़ताल में गला घोंटने से होना प्रतीत हो रहा है, जबकि महिला के पेट पर चाकू घाव घाव दिख रहा है। इसके साथ ही पुलिस ने पूरे सीन को रिक्रिएट किया है। ऐसा माना जा रहा है कि सबसे पहले बच्ची फिर जगदीश पाल की हत्या की गई है। इस समय सरोज के विरोध करने पर उसे मार दिया गया है। पुलिस ने जब कमरे में कदम रखा तो पाया कि सरोज की डेड बॉडी बिस्तर पर पड़ी थी। बेटी कीर्ति उर्फ कृति का शव जमीन पर पड़ा था। जगदीश दिख नहीं रहा था। जब ऊपर नीचे झांका तो जगदीश का शव बेड के पीछे जमीन पर पड़ा मिला।